क्या आपने कभी सोचा है कि प्राचीन मिस्र में फिरॉन की शादी कैसे हुई होगी? समय की रेट से बुनी गई एक कहानी में आपका स्वागत है, जहां शक्ती जुनून से मिलती है और परंपरा प्यार से जुड़ती है. फिरॉन दैविय अधिकार का प्रतीक विवाह के शिखर पर खड़ा है जो प्राचीन मिस्र के समाज की आधार शिला है. ये आपका रोज मर्रा का मिलन नहीं है, ये एक शाही सगाई की कहानी है, जो भव्यता और रहस्य से भरपूर है, एक प्रस्ताव सिर्फ शादी का नहीं, बलकि एक गठ बंधन का, जो युगों युगों तक गूंजता रहेगा. फिरॉन हजरत आइसा पर अपना दिल लगाकर शादी के लिए अपना हाथ बढ़ाता है, न केवल एक अंगूठी बलकि एक राज्य से भी अधिक की पेशकश करता है. अद्वितिय सुंदर्ता और अनुग्रह की महिला हजरत आइसा इस कहानी के केंदर में खड़ी हैं. उस ये एक पवित्र बंधन, एक इश्वरिय आदेश, एकता और शक्ति का प्रमान था. एक शाही शादी के लिए मंच तैयार होने के साथ, पूरा राज्य इस भव्य आयोजन का बेसबरी से इंतजार कर रहा था. एक शाही मिस्र की शादी की भव्यता की कलपना करें, एक ऐसा द्रिश्य जो आँखों के लिए एक दावत होगी. फिरॉन की कलपना करें, अपनी शाही पोशाक में शानदार हजरत एशिया के साथ वेदी पर खड़ा है. उसकी सुन्दरता शादी की रस्मों के आकर्शन से बढ़ गई है राज्य के मध्य में, समारोह एक भव्य आयोज हवा धूप की सुगंध और पारंपरिक संगीत की आवाज से घनी थी. दूर दूर से उच्च पदस्थ रईस और गण मान्य व्यक्ति उपस्थित थे. प्रत्येक ने इस अवसर की धूमधाम और भव्यता में योगदान दिया. अनुष्ठान गंभीरता और उत्सव का प्रतिकात्मक रूप से हाथ मिलाना और पवित्र अगनी के चारों और भव्य जुलूस निकाला गया. प्रत्येक अनुष्ठान परंपरा से ओत्परोत था जो मिस्रवासियों की समरिद्ध सांस्कृतिक विरासत का प्रमान था और इस सारे तमाशे के बीच भावनाएं चर प्रिष्टी वाली शक्ति शाली फिरॉन के लिए उपयुक्त रानी थी. जैसे ही फिरॉन और हजरत आयसा को पती और पत्नी घोशित किया गया. राज्य में खुशी और राहत की हवा भर गई. शाही शादी की भव्यता के बाद क्या होता है? क्या जीवन हमेशा की तरह चलता रहा? फिरॉन और हजरत आयसा की शादी के बाद के दिनों में गतिविधियों की सुगभु गाहट देखी गई. सादगी पूर्ण जीवन का आदी एशिया अब शाही कर्तव्यों की जटिल दुनिया में धकेल दिया गया था. उसने जल्दी ही जान लिया कि फिरॉन की पत्नी होने का मतलब केवल एश्वर्य और वैभव नहीं था. यह शासन, कूट नीती और नेत्रित्व के बारे में था. अब अपनी नई रानी के प्रतिराज्य की प्रतिक्रिया की कल्पना करें अपने फिरॉन के सख्त चहरे के आदी लोगों को हजरत आयसा में धूप की किरण मिली. उसकी दयालुता और बुद्धिमत्ता ने तुरंत उनका दिल जीत लिया और वहराज्य में एक प्रिय व्यक्ती बन गई. हर दिन हजरत आयसा अपने मूल्यों के प्रति सच्चे रहत अपनी नई भूमिका को अपनाते हुए एक नाजुक संतुलन बना कर चलती थी. उसने महल की साजिश की भूल भूलया को पार कर लिया, हमेशा एक न्याय प्रिय और निश्पक्ष रानी बनने का प्रयास करती रही. उसके जीवन का एक नया अध्याय शुरू हो गया था. दिन सपताहों में और सपताह महीनों में बदल गए. जैसे ही शादी के उत्सव की धूल जमी, हमारी रानी हजरत आइसा को शाही मिस्र के जीवन की जटिल टेपेस्ट्री में अपना स्थान मिल गया. हजरत एशिया, जो अब एक रानी थी, अब शाही मिस्र के जीवन की फिरॉन की शादी सिर्फ सम्रिध्य और परंपरा का एक भव्य तमाशा नहीं थी, यह एक मिलन भी था जिसने प्राचीन मिस्र के इतिहास के पत को आकार दिया। यह सिर्फ एक शादी नहीं थी, यह एक महत्वपूर्ण घटना थी जिसने एक सभ्यता की नियती को आकार दिया। है.